स्वागत है आपके अपने YouTube channel Sharma online study point में। Thank you very much दोस्तों, आपने विज्ञान की जो मैंने वीडियोस डाली थी उसका बहुत ही अच्छा रेस्पॉन्स मुझे मिला है। ऐसा ऐसा रेस्पॉन्स मुझे आगे भी मिलता रहे। Thank you thank you very much friends. तो आज मैं लेके आया हूं आपके लिए क्लास 10th English का पेपर। जी हाँ फ्रेंड्स, जितने क्वेश्चन करा रहा हूं उनको ध्यान से रात में पढ़ लेना। आपके पास में कल का भी दिन है, आपका मंडे में एग्जाम है, तो आप, आपने अगर ये क्वेश्चंस ध्यान से कर लिए तो आपका लिटरेचर की टेंशन खत्म होगी। दूसरे वीडियो में मैं आपके लिए जो एप्लीकेशंस वगैरह है, जितना भी ग्रामेटिकल पोर्शन है वो लेके आऊँगा उसके सॉल्यूशन के साथ में, ताकि आपको आसानी हो, आपको कोई ज़्यादा किताब को सर्च ना करना पड़े और आप आराम से उनके क्वेश्चंस का हल निकाल सके। सो दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले यही कहूँगा कि वीडियो तो वीडियो को अंत तक देखेगा, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सो दोस्तों, स्टार्ट करते हैं वीडियो। पहला क्वेश्चन है, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है दोस्तों, बोर्ड परीक्षा में कम से कम 8 से 10 बार ये पूछा जा चुका है। इस क्वेश्चन की जो उम्मीद है आने की 101% है, ये अब की बार हाफ ईयरली के साथ साथ में वार्षिक परीक्षा में भी आएगा। तो पहला क्वेश्चन है, where and why does the poet want to God to light the lamp. Where and why does the poet want God to light the lamp. अगला क्वेश्चन है question number two. Question number two है दोस्तों, what should we pray for, what we should we pray for, हमें किस चीज के लिए प्रार्थना करनी चाहिए। अगला क्वेश्चन है दोस्तों question number three, what is the message of the poem light the lamp of the love. तो दोस्तों ये है क्वेश्चन, ये पूछ रहा है कि जो हमारी जो पोयम है light the lamp of thy love, इसका जो मैसेज है, इसका संदेश, क्या संदेश हमें इस पोयम से मिला, उसके बारे में हमें यहाँ पे लिखना है। अगर मैं आगे बढ़ता हूँ क्वेश्चन क्रमांक नंबर चार की ओर, क्वेश्चन क्रमांक नंबर चार कुछ इस प्रकार है, what does darkness stand in the poem light the lamp of thy love. दोस्तों जो पोयम है light the the lamp of the thy love, इसमें जो डार्कनेस है वो किसका प्रतीक है, इसमें आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर चार कंप्लीट हो चुके हैं। क्वेश्चन नंबर पांच है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर पांच है, what happens when the poet looks at the children playing. ये बोल रहा है कि पोएट क्या सोचता है, क्या होता है जब वो बच्चों को खेलते हुए देखता है। तो दोस्तों अपने हिसाब से 30 से 40 वर्डों में हर एक का आंसर आप तैयार कर लेना, फिर जिस हिसाब से क्वेश्चन आपको एग्जाम में मिलता है उसी हिसाब से आपको परीक्षा में अटेम्प्ट करना है। क्वेश्चन नंबर छह है, where do the windows open, where do the windows open, मतलब खिड़कियां कहाँ खुली हुई थी। प्रश्न क्रमांक नंबर सात की ओर बढ़ते हुए दोस्तों, प्रश्न क्रमांक नंबर सात है, When do the problems of the poet end and why, मतलब कि जो पोएट होता है उसकी जो कठिनाई थी, उसकी जो प्रॉब्लम्स थी, समस्याएँ थी, वो कब खत्म हुई और क्यों। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आठ है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर आठ है how does the poet compare his heart of the children. ठीक है, प्रश्न क्रमांक नंबर नौ की तरफ। प्रश्न क्रमांक नंबर नौ है दोस्तों, what was the duty of the little boy, मतलब कि जो छोटा लड़का था, छोटा बच्चा था, उसकी जो ड्यूटीज थी, उसके जो कार्य थे, उसके बारे में आपको यहाँ पे लिखना है। प्रश्न क्रमांक नंबर दस है दोस्तों, what was the opinion of the doctor about the burnt boy, मतलब जो जला हुआ लड़का था, जो आपने पढ़ा ही होगा, उसके बारे में डॉक्टर का क्या ओपिनियन था, डॉक्टर के क्या विचार थे, क्या सुझाव थे, उसके बारे में दोस्तों आपको यहाँ पे लिखना है। प्रश्न क्रमांक नंबर ग्यारह की ओर बढ़ते हुए दोस्तों, प्रश्न नंबर ग्यारह है very very important question, board examination में ये कितनी बार आ चुका है। What was the condition of the little boy when he was taken out of the burning school building. इसमें पूछा गया है कि जो छोटा लड़का था उसकी क्या कंडीशन थी, उसकी क्या सिचुएशन थी जब वो जलती हुई बिल्डिंग के, स्कूल की बिल्डिंग से बाहर निकाला गया, उसके बारे में आपको लिखना है। प्रश्न क्रमांक नंबर बारह है दोस्तों। मैं दोस्तों फिर से आपको बता देता हूं कि ये जितने भी क्वेश्चंस हैं आपकी बोर्ड परीक्षा के लिए भी महत्वपूर्ण है, तो इस वीडियो को अपनी जितना भी सेविंग लिस्ट है उसको सेव करके रखिएगा, क्योंकि ये क्वेश्चन की जरूरत आपको बोर्ड परीक्षा में भी पड़ेगी। सेम क्वेश्चंस आपको बोर्ड परीक्षा के लिए भी महत्वपूर्ण है। आप सेम वीडियो देखोगे बोर्ड परीक्षा में भी, तो अभी से सेव करके रखो। ये दोस्तों कल की जो मंडे में परीक्षा होने वाली है उसके लिए भी बेहद महत्वपूर्ण है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों प्रश्न क्रमांक नंबर बारह की ओर। Very very important question, name three patriots who sacrificed their lives for the freedom of motherland some day at Lahore. Lahore में मतलब कि जो अपनी मातृभूमि के लिए जिसने अपना जीवन बिल्कुल सेक्रीफाइस कर दिया, उनके जो देशभक्त थे उन तीन देशभक्त के आपको नाम लिखने हैं, भगत सिंह, सुखदेव, इन सब के दोस्तों। आगे बढ़ते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर तेरह। क्वेश्चन नंबर तेरह है describe how three revolutionaries embraced death for the cause of the India's freedom. ठीक है, क्वेश्चन नंबर पंद्रह है what did the Mahatma Gandhi say on the death of Bhagat Singh. Bhagat Singh की मृत्यु पर महात्मा गांधी जी ने क्या कहा। और क्वेश्चन नंबर पंद्रह है दोस्तों, जो लास्ट क्वेश्चन है हमारे क्वेश्चंस की सीरीज का, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज का, बोर्ड में परीक्षा और अर्धवार्षिक परीक्षा में आने वाले क्वेश्चंस की सीरीज का पंद्रहवा क्वेश्चन है what did the British do with the bodies of the three revolutionaries. मतलब कि जो देश, जो आंदोलनकारी थे तीन, उन्होंने ब्रिटिश सरकार ने उनके साथ में कैसा व्यवहार किया उनकी बॉडी के साथ में, उसके बारे में हमें यहाँ पे बताना है। तो दोस्तों जितना भी आपका सिलेबस था हमने वहाँ से सारे के सारे क्वेश्चंस कवर कर दिए गए हैं। कुल मिला के बस आपको पंद्रह क्वेश्चन करने हैं और आपका जो लिटरेचर पार्ट है वो कंप्लीट हो जाएगा। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। Thank you, thank you very much friends. मिलते हैं अगले नेक्स्ट पार्ट में जो हम आपके लिए ग्रामर का लेके आएंगे। Thank you, thank you very much दोस्तों। इसी तरह से आप अपना प्यार हमारे चैनल को देते रहिएगा। आपकी सपोर्ट बहुत ही महत्वपूर्ण है और आपकी सपोर्ट से हम और ज़्यादा मोटिवेट होते हैं, जिसके लिए हम और ज़्यादा आपके लिए मेहनत करते हैं ताकि और अच्छा कंटेंट हम आपको प्रोवाइड कर सकें। Thank you, thank you very much friends. जय हिंद, जय भारत।